नमो बुद्धाय। सभी श्रद्धावान बौद्ध उपासक तथा उपासिका, धम्म बालक तथा बालिका, सभी को मेरी करुणामय मंगल मैत्री। सम्यक संबुद्ध के नाम अनेक है। हर एक नाम के पीछे अनेक कारण भी है। भगवतो शब्द भग भगने शब्द से उत्पन्न हुआ है। भाग्य अर्थ में भी भग शब्द है। भाग्यवा, भगवा, युक्तो। बुद्ध भाग्यवान होने से भगवा कहते हैं और क्या भग्न किए हैं। लंबी संसार में काया, वाणी तथा मन द्वारा एकत्र हुए पाप, आशा, क्रोध, मूर्खता, ईर्ष्या, कपट, लालच, कटुता, मिथ्या संकल्पना, झूठ बोलना, चुगली करना, कटु शब्द न बोलना, मिथ्या व्यायाम, मिथ्या जीविका वृत्ति, मिथ्या विश्वास, शंका, चंचलता, पश्चताना आदि अनेक प्रकार के पापों को जलाकर खत्म कर डाला है। काम भव अविद्यादि आश्रम भस्म कर दिए हैं। छह प्रकार के भाग धर्म है। एक, ऐश्वर्य की प्राप्ति। दो, नौ लोकोत्तर धर्म। तीन, यश। चार, सुंदर शरीर। पांच, चाहने वाले वस्तु पाना। छह, शक्तिमान होना। ये युक्त होने के कारण भी भगवा कहने की योग्यता है। काम रूप, अरूप, लोकोत्तर आदि रूप से धर्म को अति सुंदर संतुलित ढंग से बंटवारा करने के कारण से भी बुद्ध भाग्यवंत है। अरहतों का अर्थ आरकत्ता अरहंग बुद्ध ने मन में फंसे हुए राग, द्वेष, मोह, मान, अहंकार, ईर्ष्या, कपट आदि सर्व पाप धर्मों से सदा के लिए दूर हो गया है। इसलिए यह पाप धर्म रहने को अयोग्य स्थान के अर्थ में अरह अरहंग हुआ है। अरिनंग अरानंग हतत्ताति अरहंग। दुश्मनों तथा भवबंधन नष्ट कर दिया है कि अरहंग। बोधिसत्व ने अपना चित्त विधियों में आसव हुए उत्पन्न कारण धर्मों को बोधि मंडप में नष्ट कर दिए हैं। वही उत्पत्ति कारक धर्मों कामावचर पुण्य तथा पाप चित्त रूपावचर पुण्य तथा विपाक अरूपावचर पुण्य तथा विपाक अहेतुक पुण्य तथा पाप विपाक श्रोतापन्न मार्गफल सकृदागामी मार्ग फल चित्तियो है। यह दुश्मनों के साथ भवचक्र की आराओं को खत्म कर दिया है। वह आरा तो अविद्या, तृष्णा, पादक किए हुए सक्काय दिट्ठी, विचिकित्सा, सिलंबत, परामर्श, कामराग, पटीघ, रूप राग अरूप राग मान, उद्दच्छ अविद्या से ये दस बंधनों को हमेशा के लिए समाप्त कर दिया है। चुपचाप से भी, पाप न करने के कारण से भी अरहंग है। दिव्य ब्रह्मा, मनुष्य आदि सभी लोगों से आमिष एवं प्रतिपतित्व पूजा स्वीकार करने के योग्य है कि अरहंग है। सर्व प्रकार के पाप धर्मों से विरत रहने के कारण अरहंग है। ऐसी अनेक हेतु से बुद्ध को अरहतो कहलाते हैं। अभी सम्मा संबुद्ध का अर्थ सर्वधर्म की अटूट ज्ञान गुरु उपदेशों से विरत रहकर प्राप्त करने से सम्यक संबुद्ध होते हैं। सामने आरमन्नों पर लक्ष्य देकर परोपदेश से बिना खुद की चित्त शक्ति से प्रत्यक्ष ज्ञान पाने के कारण सम्यक संबुद्ध होते हैं। उस प्रत्यक्ष धर्म को श्रोताओं को भी प्रत्यक्ष करवाने की शक्ति होने के कारण वे सम्यक संबुद्ध है। तथागत ने जिन धर्मों को जाना ना था, जान लिया है। जिन धर्मों को स्पष्ट करना था, उन धर्मों को स्पष्ट कर लिया है। जिस धर्म को दूर करना था, उस धर्म को दूर किया है। जिन धर्मों को प्रत्यक्ष करना था, प्रत्यक्ष कर लिया है। इस कारण से भी उन्हें सम्यक संबुद्ध कहते हैं। त्रिविध रत्न, तीन प्रकार के रत्न, बुद्ध रत्न, धम्म रत्न तथा संघ रत्न। सबुपद्दवं सब्बा उपद्दवा सब्बुपद्दवा सर्व उपद्रव कायिक रूप से एवं मानसिक रूप से होने वाले दुख वेदना, पीड़ा, पछताना, रोना आदि अनेक प्रकार के नुकसान व परेशानी। अनन्वन दुख का मतलब है दुख से भरे हुए समुद्र, प्राणी भव भव में अलग अलग जीवन पाकर विविध दुख प्राप्त करते हैं। यह दुख का अंत कहाँ तक है कि देख नहीं पाते। उसे समुद्र की उपमा इसलिए दिए है कि समुद्र का भी अंत बताना कठिन होता है। अमृत चीज जिस खाने से या पीने से व्यक्ति अमर होता या मृत्यु से मुक्ति पाता है तो उस चीज को अमृत कहलाते हैं। अमृत दुनिया में सुलभ नहीं है। बुद्ध की आदेशानुसार चलकर जो व्यक्ति निर्वाण को प्राप्त करता है तो उन्होंने मृत्यु से मुक्त या अमर हो जाता है। निर्वाण को ही अमृत कहा जाता है। सतुपदेश। सत उपदेश जिस उपदेशों को सुनकर या पढ़कर किसी भी व्यक्ति को अपने पापकारी जीवन से विरत होकर सन्मार्ग पर आसक्ति है, जिस उपदेश पालने से प्राणी को नरक द्वार बंद हो जाते हैं, जिस उपदेश में पाप न होता है, उस उपदेश को सतु उपदेश कहते हैं।
सामांगिक संग्रहित करके इधर उधर बिखरे हुए वस्तु एकत्र करके एक जगह पर जमा करना, अनेक किताबों या उपदेशों से लेकर एक किताब बनाना, उसे सामंगिक कहते हैं। विशेष रूप से आनंद पाता है, विशेष रूप से मतलब उस खुशी में। कामराग, पटिग द्वेष नहीं है, धर्म रस मालूम होने से खुशी उत्पन्न होते हैं, इसे अभिरामती कहते हैं। हमेशा हाथ में धारण करने वाली किताब अपनी सुरक्षा एवं मजा के लिए निरंतर त्रिरत्न की गुणगान करना अवश्य होता है। ऐसे गुण संग्रहित किताब हाथ में लेकर अभ्यास करते रहना अपने वृद्धि के लिए होता है। ऐसा जो किताब निरंतर हाथ में धारण करके योग्य पुरुष है, वह हस्त पुरुष है, उसे हत्त पोथंग कंग कहते हैं। अभी पाप तथागत भगवान बुद्ध ने पाप की जो व्याख्या दी है, प अप, इस शब्द से पाप यह शब्द बना है। पवित्र मन से, पवित्र कर्म से उपहत चित्त को पाप चित्त कहते हैं। पाप कर्म से मिलने वाला फल पाप विपाक कहते हैं। विपाक जिसे जिस स्थान में मिलता है, उस स्थान को पापस्थान या नरक, अपाय, प्रेत योनि, असुर योनि, जनावर आदि अनेक नाम से जाना जाते हैं। यह सभी अवस्था पाने वाला पापी है। पाप खत्म किया हुआ पाप धर्म प्रहीन है। तिभव तिभव का अर्थ है भव तीन है। किसी भी प्राणी को किसी भी तरीके का प्राण दिलाने के योग्य भूमि को भव कहते हैं। बार बार मिलने वाला स्थान को भव कहते हैं। आगमन को भी, विद्यमानता को भी, संसार को भी भव शब्द इस्तेमाल होता है। अब काम भव, काम अर्थात इच्छा, जिस जगत में आंख, कान, नाक, जीभ तथा शरीर से इच्छाएँ उत्पन्न होते हैं एवं उस इच्छाओं को पूरा करने के लिए अवश्य रूप, शब्द, गंध, रस, स्पर्श मिलता है तो उस जगत को काम भव कहते हैं। यह काम सुगति, काम दुर्गति की भिन्न होता है। काम सुगति को चातुर्महाराजिक त्रावंतिष्य यामय तुषित निर्माण रति एवं परनिर्मित वसवत्ती हस मनुष्यो लोक के सात जगत संदर्भ किए हैं। काम दुर्गति में नरक, तिर्यक, प्रेत, असुर ये चार जगत 132 शाखाएँ के साथ संदर्भ में आते हैं। अभी रूप भव रूप भव क्या है? भौतिकता से अतृप्त होकर काम भव से अलग रहने की इच्छा में कोई भी व्यक्ति ध्यान साधना करके काम से विरत होकर रूपावचर ध्यान समाधि प्राप्त करके रहते हैं तो उसे रूप भवगामी कहते हैं। रूप से तंग आकर रूप पर उदास होने वाले रूपावचर योगी रूप त्याग के के लिए आकाश संज्ञा पकड़कर ध्यान करके रूप को छोड़कर अरूपी ज्ञान प्राप्त करते हैं, उन्हें अरूप ध्यान को सुरक्षित करते हुए जब संसार छोड़ देते हैं तो वे अरूपी ब्रह्मालोक में प्रतिसंधि ग्रहण करते हैं, वह अरूपावचर भव है। रूपी ध्यान से सोलह प्रकार के रूप भव तथा अरूपी ध्यान से चार प्रकार के अरूपी भव प्राप्त कर सकता है। सब लोकें केतु सब्बलोको एकं केतुं सब्बलोक कामलोक ग्यारह, रूपलोक सोलह, अवरूपलोक चार, लोकोत्तर भूमि आठ, उनचालीस इसे सब लोक कहते हैं।